नमस्कार दोस्तों, जेके सक्सेस पॉइंट की यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। तो डिफेंस भारतीय कृषि अनुसंधान संस्थान आईसीएआर में जो आईएआरआई के अंतर्गत कल जिस भर्ती के लिए हमने बताया था, उस भर्ती का Official notification है वो जारी हो चुका है। कंप्लीट डिटेल है वो आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं। तो ये देख सकते हैं Official notification है, टेक्नीशियन टी वन के पोस्टों के लिए ये भर्ती है, ये निकाली गई है। टोटल छह सौ इकतालीस पदों के लिए भर्ती का विज्ञापन है वो जारी किया गया है। सबसे पहले हम बात करें इंपॉर्टेंट्स जो डेट है वो इसकी टेंटेटिवली क्या रहने वाली है, तो 18 दिसंबर से आपके फॉर्म है वो स्टार्ट हो चुके हैं। आज की डेट से सुबह 10 बजे से फॉर्म है वो स्टार्ट हो चुके हैं और 10 जनवरी तक आप इसमें अप्लाई है वो कर सकते हैं और फीस का पेमेंट है वो भी 10 जनवरी तक आप कर सकते हैं। एज है वो सॉरी आपका इसमें जो सीबीटी का एग्जाम होने वाला है, कंप्यूटर बेस्ड जो टेस्ट होगा वो आपका 25 जनवरी से लेकर 5 फरवरी के बीच है वो आपका एग्जाम है वो करवाया जाएगा। एग्जाम है वो कंप्यूटर बेस्ड ही होने वाला है, तो ये आप ध्यान में रखिए। पेपर है वो ऑनलाइन ही आपका होने वाला है। डेट है वो थोड़ी बहुत चेंज हो सकती है, तो 25 जनवरी से आप मान के चलिए आपका एग्जाम है वो स्टार्ट हो जाएगा। आगे हम वैकेंसीज की बात करें तो वैकेंसीज किस प्रकार से हैं, तो इसमें आप देख सकते हैं 641 पद हैं टोटल, जिसमें यूआर के दो सौ छियासी, ईडब्ल्यूएस के इकसठ, एससी के तिरानवे, एसटी के अड़सठ और ओबीसी नॉन क्रीमी लेयर के लिए 133 पद है। एक्स सर्विसमैन के भी 8 पद हैं और रिजर्वेशन जो बेंचमार्क डिसेबिलिटी वाले हैं उनके लिए 6 पोस्ट है वो इसमें बताई गई है। बेंचमार्क जो डिसेबिलिटी है वो किस प्रकार से होनी चाहिए वो भी इसमें दिया गया है। तो टोटल 641 पद है इसमें आप देख सकते हैं। आगे हम इसमें जो क्वालिफिकेशन की बात करें तो क्या क्या क्वालिफिकेशन मांगी गई, तो इसमें सिर्फ आप दसवीं पास है वो इसमें मांगा गया है। मैट्रिकुलेशन पास फ्रॉम एक रिकॉग्नाइज्ड बोर्ड, आप सिर्फ दसवीं पास हैं, अगर आपने कुछ भी नहीं करना चाहे आईटीआई या फिर और कुछ भी, तो भी इसमें अप्लाई कर सकते हैं। दसवीं पास ही सिर्फ मांगा है। एग्रीगेट अगर आपके कुछ भी परसेंटेज हो तो इसमें अप्लाई कर सकते हैं। अगर आपको पूरे जो टू डिजिट में ही आपको अपनी परसेंटेज वगैरह है वो शो करनी है, अगर आपके उनसठ पॉइंट निन्यानवे परसेंटेज है तो आपको उसमें सिक्सटी परसेंट ही इसमें शो करनी है। और जो इसमें सर्विस कर रहे हैं जो लोग पहले से, उनके लिए भी स्पेशली बताया कि वो भी इसमें अप्लाई कर सकते हैं। एग्जामिनेशन सिटी भी इन्होंने बताई है कि इंडिया में पूरे ओवरऑल इंडिया में इसका एग्जाम होने वाला है। पांच सिटी जब वो आपको सिलेक्ट करनी होंगी कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट के लिए, उसी के आधार पर आपको एग्जामिनेशन सेंटर है वो दिया जाएगा। एज की बात करें तो इसमें 18 से 35 बताई गई है। एज में रिलेक्शन भी आपको मिलने वाला है कि 10 जनवरी 2022 तक आपकी एज है वो 18 हो तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। अगर और जो you OBC non creamy layer candidate है उनको थ्री इयर्स का जो रिलेक्शन दिया जाता है और एस सी एस टी वालों को पाँच इयर्स का जो रिलेक्शन है वो भी इसमें दिया जाता है। आगे इसमें बात करें तो फॉर्म फीस है वो आपकी कितनी लगने वाली है, तो उसके लिए बताया है कि जो एप्लीकेशन फीस है वो U R OBC non creamy layer और जो ई डब्ल्यू वाले कैंडिडेट हैं उनको सात सौ रुपये तो एग्जामिनेशन फीस देनी होगी और तीन सौ रुपये उनको रजिस्ट्रेशन फीस है वो देनी होगी। तो टोटल हज़ार रुपये आपका पेमेंट है वो करना होगा। अगर और आगे बात करें तो वोमेन और जो एस सी एस टी और जो एक्स सर्विसमैन और जो पी एच वाले स्टूडेंट हैं उनको एग्जामिनेशन फ़ीस है वो नहीं देनी होगी। रजिस्ट्रेशन फ़ीस है वो तीन सौ रुपये वो उनको भी पे करना होगा। तो एस सी एस टी जो बेंचमार्क वाले स्टूडेंट हैं वो वोमेन है तो उनको तीन सौ रुपये पे करने होंगे और एस जो O B C non creamy layer और यू आर और जो ई डब्ल्यू एस वाले कैंडिडेट हैं उनको हज़ार रुपये पे करना होगा। तो ये इसमें बताया है कि एप्लीकेशन फ़ीस है वो आपकी क्या लगने वाली है। फॉर्म अब वो आपका ऑनलाइन भरा जाएगा। एग्जामिनेशन किस प्रकार से होगा तो इसमें एग्जाम का पेपर है वो हिंदी और इंग्लिश दोनों भाषाओं में होगा। टोटल हंड्रेड क्वेश्चन है वो पूछे जाएंगे, हंड्रेड क्वेश्चन पूछे जाएंगे जिसमें मल्टीपल चॉइस आपका एग्जाम होगा, जिसमें नेगेटिव मार्किंग होगी ज़ीरो पॉइंट टू फाइव मार्क्स, मतलब एक बटा चार है वो आपकी नेगेटिव मार्किंग है वो इसमें रहने वाली है। क्वालिफाइंग मार्क भी इन्होंने बताया है कि यू आर के लिए फोर्टी परसेंट और S C S T O B C के लिए थर्टी परसेंट और जो एस टी है उसके लिए ट्वेंटी फाइव परसेंट इन्होंने बताया है। तो ये सभी डिटेल इन्होंने बताई। एक इंपॉर्टेंट बात इन्होंने बताई कि पेपर में आपका नॉर्मलाइजेशन है वो किया जाएगा, नॉर्मलाइजेशन के आधार पर ही आपका रिजल्ट है वो दिया जाएगा। डिफरेंट शिफ्ट में अगर एग्जाम होता है तो आपका जो नॉर्मलाइजेशन है वो इस मेथड से किया जाएगा। तो आप देख सकते हैं पूरा नॉर्मलाइजेशन के लिए इन्होंने बताया है कि किस प्रकार से आपका नॉर्मलाइजेशन है वो किया जाएगा। आगे इसमें देख सकते हैं जो वैकेंसीज है उनका डिवाइडेशन इंस्टीट्यूट वाइज भी इन्होंने बताया है कि किस इंस्टीट्यूट में कितनी वैकेंसी है, तो इसमें आप चेक कर सकते हैं, आप उसी इंस्टीट्यूट के आधार पर इसमें अप्लाई है वो कर सकते हैं। देख सकते हैं जो आईसीआर दिल्ली है उसमें पंद्रह टोटल वैकेंसीज हैं, इसी प्रकार से जो रांची है उसमें बारह वैकेंसी है। तो इसमें डिवाइडेशन है वो वैकेंसीज का आप इसमें चेक कर सकते हैं कि किस जो इंस्टीट्यूट में कितनी वैकेंसीज हैं, उसी के आधार पर इसमें अप्लाई कर सकते हैं। स्टेट आप देख सकते हैं एग्जामिनेशन सेंटर के लिए हर स्टेट में लगभग सेंटर है वो आपके बताएंगे। जैसे देख सकते हैं अरुणाचल प्रदेश में टोटल सोलह सेंटर बनाए गए हैं, असम में भी आप देख सकते हैं चार सेंटर हैं, बिहार में भी है, छत्तीसगढ़ में भी, गोवा, गुजरात, हरियाणा, हिमाचल प्रदेश, झारखंड, कर्नाटका, केरला, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, मणिपुर, मेघालय, मिजोरम, नागालैंड, ओडिशा, पंजाब, राजस्थान, तमिलनाडु, तेलंगाना, उत्तर प्रदेश, वेस्ट बंगाल। तो लगभग हर स्टेट में आपका एग्जामिनेशन सेंटर है वो रहने वाला है। आगे इसमें देखते हैं तो एग्जामिनेशन का जो स्कीम है वो क्या रहने वाली है, तो इसमें बताया गया है कि आपके पास दसवीं पास आउट आप होने चाहिए और साथ में आपका पेपर है वो हंड्रेड मार्क्स का होगा। टोटल हंड्रेड क्वेश्चंस ही इसमें लगभग पूछे जाएंगे और नेगेटिव मार्किंग भी आपकी रहने वाली है। क्वेश्चंस किस प्रकार से कौन कौन से टॉपिक से पूछे जाएंगे तो जनरल नॉलेज आपका ट्वेंटी फाइव क्वेश्चंस होंगे, ट्वेंटी फाइव मार्क्स का होगा और जो मैथमेटिक्स है वो ट्वेंटी फाइव क्वेश्चंस होंगे, साइंस के ट्वेंटी फाइव और जो सोशल साइंस है उसके भी ट्वेंटी फाइव क्वेश्चंस है वो पूछे जाएंगे। टोटल जो टाइम है वो आपको देख सकते हैं डेढ़ घंटे का समय है वो इसमें दिया जाएगा। हंड्रेड क्वेश्चंस हैं और आपको नब्बे मिनट है वो इसमें समय है वो दिया जाएगा। पेपर है वो बाइलिंगुअल होने वाला है हिंदी और इंग्लिश में, तो आप इसमें पूरा चेक कर सकते हैं।
आगे से हम बात करें तो सिलेबस है वो आप देखते हैं जनरल नॉलेज में क्या क्या टॉपिक पूछे जाएंगे। तो क्वेश्चन में भी designed test knowledge of current events, मतलब करंट अफेयर से क्वेश्चंस पूछे जाएंगे related to India and neighbouring countries, specially pertaining to history, culture, geography, economics, science, general policy and scientific research. तो इसमें जो करंट अफेयर से रिलेटेड क्वेश्चंस होंगे इंडिया और जो अदर इंडिया के जो नेबर कंट्रीज हैं उनसे रिलेटेड करंट अफेयर है वो पूछा जाएगा। नेक्स्ट इसमें मैथमेटिक्स से रिलेटेड क्वेश्चंस भी पूछे जाएंगे। तो मैथमेटिक्स होगा वो आप देख सकते हैं मैट्रिक लेवल का होगा, आपके नंबर सिस्टम होगा, फंडामेंटल जो अर्थमेटिकल ऑपरेशंस हो गए, एल्जेब्रा, ज्योमेट्री, मेंसुरेशन, ट्रिग्नोमेट्री और जो स्टेटिकल चार्ट्स हैं इनसे रिलेटेड है वो प्रश्न पूछे जाएंगे। नेक्स्ट है साइंस। तो साइंस मैट्रिक्स लेवल की होगी यार, जिसमें फिजिक्स जो केमिकल सब्सटीट्यूएंट्स हैं, nature and behaviour, world of living, nature phenomenon, जो effect of current and natural resources. तो साइंस है वो ज़्यादा पोर्शन नहीं है, एकदम इजी पोर्शन इसमें बताया गया, टेंथ लेवल का ही आपका ये पूछा जाएगा। सोशल साइंस इसमें पूछा जाएगा तो इसमें मैट्रिक्स लेवल का होगा क्वेश्चन, जो इंडिया एंड जो कंटेम्प्रेरी वर्ल्ड जो डेमोक्रेटिक पॉलिटिक्स है, understanding economics development and disaster management. तो इसमें आपदा प्रबंधन से रिलेटेड क्वेश्चंस हैं और जो डोमेस्टिक पॉलिटिक्स है इंडिया और जो वर्ल्ड है उनसे रिलेटेड है वो क्वेश्चंस है पूछे जाएंगे। आगे इसमें बताया गया है कि आपका जो इसमें अगर आप पास आउट हो जाते हैं तो आपका वन ईयर का आपके पास जॉब ट्रेनिंग है वो करवाया जाएगा, जॉब ट्रेनिंग है वो दी जाएगी। अगर आप जॉब ट्रेनिंग में फेल हो जाते हैं तो आपको सिक्स मंथ के लिए दोबारा से जो ट्रेनिंग है वो दी जाएगी, उसके बाद आपको परमानेंट है वो इसमें किया जाएगा। तो रेगुलर अपॉइंटमेंट है वो आपका वन ईयर की जो ट्रेनिंग होगी उसी के बाद में आपको टेक्नीशियन के पद पर रखा जाएगा, उससे पहले आप जो टेक्निकल ट्रेनिंग है उसके पद पर आप रहेंगे। तो डिफेंस ये जो भारतीय कृषि अनुसंधान संस्थान में नई भर्ती है उसके रिगार्डिंग Official notification हमने आपके साथ डिस्कस किया है। आशा करते हैं आपको वीडियो पसंद आएगा। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, अपने फ्रेंड्स में शेयर जरूर करें। अगर इस भर्ती के रिगार्डिंग आपको कोई भी प्रॉब्लम है या फिर कोई भी आपको डाउट है तो आप इसमें हमें कमेंट कर सकते हैं और साथ में इसका जो डिस्क्रिप्शन में इसकी लिंक दे दी जाएगी, वहाँ से आप इस पूरे नोटिफिकेशन को चेक कर सकते हैं। अगर आप चैनल पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।